हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाँच HP bijali aata chakki के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाँच HP bijali aata chakki के बारे में, क्योंकि इससे पहले मैंने आप लोगों को solar atta chakki से रिलेटेड काफ़ी सारा वीडियो दिया, लेकिन उनमें से काफ़ी भाइयों का कमेंट आया कि हमें बिजली वाले atta chakki के बारे में बताइए, क्योंकि कई बार क्या होता है दोस्तों, किसी के पास उतना बजट नहीं होता है solar atta chakki लगाने का, तो वो अपने आप को डिसीजन लेते हैं कि मैं बिजली से ही स्टार्ट करूँगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को बिजली atta chakki के बारे में बताने वाला हूं कि आप पाँच HP bijali aata chakki अगर लगाते हो तो आपकी कुल खर्च क्या पड़ेगी, साथ ही आप लोगों को कौन सी atta chakki लेनी चाहिए, कौन सी पत्थर लेनी चाहिए और कनेक्शन आपको कितना लेना चाहिए और उसका चार्ज जो है वो कितना पड़ेगा। दोस्तों डिटेल में वीडियो होने वाली है, मैं आप लोगों को डिटेल में ये पाँच HP के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप जानना चाह रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अदरवाइज आप स्किप करके जा सकते हो। दोस्तों वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहूँगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अभी ये जो शॉप आप लोगों को दिख रहा है दोस्तों, ये भी एक शॉप था एक टाइम जब ये पाँच HP से अपना स्टार्ट किया था। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, इसका शॉप का वीडियो जो है दोस्तों मैंने पहले ही अपलोड कर रखा है अपने चैनल पे, जाकर आप देख सकते हो। इसके पास एक सिंगल atta chakki हुआ करता था और आज ये एक साल बाद चलाने के बाद इसके पास आप देख पा रहे होंगे तीन तीन मशीनें लगा चुका है और ये तीन मशीन चला रहा है दोस्तों। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, इसका शॉप भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, दस बाई दस का कमरा है और थोड़ा आगे में बरांडा है। जी हाँ मेरे दोस्तों, अगर आप लगाना चाह रहे हो तो आप लगा सकते हो, इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में जानते हैं पाँच HP bijali aata chakki के बारे में। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सारे वस्तुओं की मैं आप लोगों को अमाउंट बताते चलूँगा। साथ ही अगर आप नोट करना चाहोगे तो नोट कर सकते हो, अदरवाइज नोट करने की जरूरत नहीं है। मैं आप लोगों को एंड में कुल खर्च के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं atta chakki के बारे में। Atta chakki जो होगी दोस्तों हमारे वो चौदह इंची atta chakki होगी या फिर सोलह इंची atta chakki होगी। आप अगर ये दोनों में से जो पसंद आए वो आप ले सकते हो। चौदह इंची की atta chakki की अगर हम खर्च की बात करें तो ये सोलह हज़ार रुपये में आ जाती है। वही अगर हम बात करते हैं सोलह इंच atta chakki के बारे में तो जो हमारे सोलह इंच की atta chakki होगी वो अठारह हज़ार रुपये में आ जाती है दोस्तों। अब हम बात करते हैं मोटर की। मोटर जो है दोस्तों हमारा पाँच HP मोटर रहेगा और ये चौदह सौ चालीस आर पी एम की मोटर रहेगी। अगर आप चाहोगे दोस्तों तो नौ सौ साठ आर पी एम वाली भी मोटर खरीद सकते हो। नौ सौ साठ आर पी एम वाली मोटर क्या होगी दोस्तों, इससे थोड़ा अधिक लोड लेता है, तो अगर आप उसको परचेस करना चाहते हो तो परचेस कर सकते हो, ठीक है। तो इसका जो प्राइस होगा दोस्तों वो बाईस हज़ार रुपये आ जाएगी आपकी। अदरवाइज अगर आप नौ सौ साठ आर पी एम वाले लेते हो तो वो तेईस से चौबीस हज़ार रुपये तक आपको पड़ सकती है। तो दोस्तों ये तो हो गई अपनी चक्की और मोटर के बारे में। अगर आप ये दोनों को साथ में ख़रीदना चाहते हो तो साथ में भी आता है और ये साथ में आप लोगों को चालीस बयालीस हज़ार समथिंग आपको मिल जाएगा। अगर आप साथ में लेना चाहते हो तो साथ में भी ले सकते हो, अदरवाइज़ अलग अलग करके ले सकते हो। कई जगह कैसे क्या होता है कि किसी के पास नहीं होता है तो अलग पार्ट वहाँ से लेते हैं, अलग पार्ट वहाँ से लेते हैं, तो इसलिए मैंने अलग अलग करके बता दिया। अगर आपके शॉप में आपके जहाँ ख़रीदने जाओगे अगर आपको साथ में मिलता है तो आप साथ में ही खरीद सकते हो चक्की और मोटर, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों पत्थर की। ये तो हो गई हमारी चक्की और मोटर की। अब हम बात करते हैं पत्थर की। पत्थर जो है दोस्तों हमारा ये पत्थर का चार्ज जो है वो चार से पाँच हज़ार रुपये में अच्छे अच्छे पत्थर मिल जाते हैं। अदरवाइज हम पत्थर की नाम की बात करें तो ये ग्रैंड मास्टर काला पत्थर आती है, वो काफ़ी अच्छी होती है, और लाल पत्थर भी आती है इसमें। अगर आप लाल पत्थर भी यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन काला आप हमारे हिसाब से बेस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद आती है पोखराज कंपनी की, ये भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आती है अन्नपूर्णा कंपनी की, ये भी आप यूज कर सकते हो। हमने यूज किया है ये सारे को, यही नहीं मैंने और सारे यूज किए हैं, लेकिन इसमें हमारा अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूँ, राइट। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट जो है दोस्तों हमारा बिजली कनेक्शन। जी हाँ दोस्तों, बिजली कनेक्शन जो है दोस्तों कई बार क्या होता है कि बिजली कनेक्शन किसी को मालूम नहीं होता है हमें कितना लेना है नहीं लेना है, तो वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारा ठग मिल जाते हैं। उसे तो पता नहीं होता, आप बता दोगे भाई हमें इतना एचपी मोटर चलाना है, तो जितना मर्जी उतना वो कनेक्शन करवा देते हैं। जैसे कई लोग ऐसे होते हैं ना, आप कहिए कि मुझे दस एचपी मोटर चलाना है, तो उन लोग क्या करता है कि दस किलो वाट ही खरीदा देता है, वहाँ पे दस किलो वाट ही कनेक्शन करवा देता है। जबकि दस एचपी मोटर के लिए आप लोगों को दस किलो वाट की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। जी हाँ मेरे दोस्तों, आप कभी भी देखिएगा मेरे दस किलो सॉरी दस दस एच पी जो मोटर होती है उसमें हमारा देखिएगा कि सेवन पॉइंट फाइव किलो वाट लिखा हुआ रहता है, तो हमें उतना ही किलो वाट की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आपको दस एच पी मोटर चलानी है तो सेवन पॉइंट फाइव किलो वाट ही लीजिए। अगर आपको पाँच एच पी की मोटर चलानी है तो पाँच किलो वाट या फिर पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट लीजिए, ठीक है। वही अगर हम पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट लेते हैं तो उसमें साढ़े सात एच पी भी मोटर चलाया जा सकता है दोस्तों। तो इन बातों को आप ध्यान में रखिएगा, कभी भी आप कनेक्शन करने जाइएगा तो आप लोगों को काफ़ी सारा ठग मिल जाएगा। तो आप लोगों को कितना किलो वाट है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अगर आप पाँच एच पी मोटर चलाना चाह रहे हो तो पाँच किलो वाट ही लीजिए। जी हाँ मेरे दोस्तों, कई बार क्या होता है कि बिजली विभाग वाले बोलते हैं कि पाँच किलो वाट नहीं मिल सकता, इससे अधिक मिलेगा, तो पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट आपको ईजी से मिल जाएगा, कोई बात नहीं है, आप पाँच पॉइंट बढ़ाकर ले सकते हैं, उसमें आपका ज़्यादा चार्ज नहीं लगेगा और ज़्यादा चार्ज नहीं आएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका नुकसान और फ़ायदा मैं आपको बता देता हूँ।
मान लीजिए आपको अभी ज़रूरत है पाँच पाँच किलो वाट, ठीक है, और आपने पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट ले लिया तो पचास रुपये जो बिल है दोस्तों महीने का फिक्स वो आएगा। अदरवाइज़ आप चलाओ या ना चलाओ, अगर आप चलाते हो तो भी और नहीं चलाते हो तो भी पचास रुपये आपको अधिक चार्ज देने पड़ेंगे। वही आपको पाँच किलो वाट ही मिल जाता है तो पाँच सौ रुपये फिक्स चार्ज होगी दोस्तों। तो इस तरह से आप अपने डिसीजन लीजिएगा कि आप लोगों को इन बातों को ध्यान में रखना है। आप अगर पाँच एच का कनेक्शन करवाने जा रहे हो तो पाँच किलो वाट लीजिए या फिर पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट मिलता है तो ये भी आप ले सकते हो। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसकी चार्ज की। तो इसका जो चार्ज होगा दोस्तों आपको साठ हज़ार रुपये लगने वाले हैं, ठीक है। दोस्तों अब हम बात करते हैं अदर कंपोनेंट्स जैसे पुली और अपना ग्रीस तार वगैरह जो भी थोड़ा बहुत लगेगा इधर उधर, तो इनके बारे में। तो इनका जो खर्च होगा दोस्तों आपको ज़्यादा नहीं आएगा, ये अढ़ाई से तीन हज़ार रुपये में आपको इजीली सारा कंपोनेंट्स हो जाएगा, ओके। अब हम बात करते हैं दोस्तों आपको कौन सी atta chakki लगानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पाँच HP atta chakki लगा रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी atta chakki लगा है। दोस्तों पाँच HP atta chakki के लिए आप चौदह इंची, जैसा कि आप लोगों को बता दिया, अगर आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों आप सोलह इंची की atta chakki लगाइए। जी हाँ दोस्तों, सोलह इंची का atta chakki लगाइए। इससे क्या बेनिफिट होगा, मान लीजिए आपका कई बार आगे आगे आपका बिजनेस जो है वो बढ़ जाता है तो सोलह इंची atta chakki आगे हैंडल करने में सक्षम रहेगी। वही अगर आपके atta chakki बिजनेस थोड़ा ग्रो हो जाती है और चौदह इंची atta chakki आप लगाए रखे हो तो क्या होगा कि आपके जब हाई थोड़ा अपना कस्टमर बढ़ जाएगा तो उसमें क्या होगा कि आपको एडजस्ट करने में थोड़ी दिक्कत होगी। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को अभी हमने बताया, जैसा आप मान लीजिए आपने पाँच किलो वाट का रिक्वायरमेंट है और वही आपको 5.5 किलो वाट मिल जाता है, पाँच किलो वाट आपको कनेक्शन नहीं दिया जाता है बिजली विभाग की तरफ से, तो 5.5 किलो वाट अगर मिला रहता है तो वही अगर आप 16 इंची atta chakki लगाए रखोगे तो क्या होगा कि बाद में आप अपग्रेड करके उस पर साढ़े सात एच पी भी मोटर लगा सकते हो और चला सकते हो। इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, ना ही आपको बिजली बिजली बिल अधिक देना पड़ेगा और ना ही कुछ होगा, ठीक है। अदरवाइज आपको एक बात तो का ध्यान में रखना है, आपका जो मीटर होगा एम्पियर मीटर, उसको आपको देख के चलाना है। उस पर आप लोगों को 10 एम्पियर से ज़्यादा अधिक नहीं जाना है। अगर आप 10 एम्पियर से ज़्यादा अधिक लोड दे देते हो तो हो सकता है आपका चार्ज जो है वो बढ़ जाए, आपका जो ओवरलोड बताने लगेगा। इससे फिर क्या होगा कि आपका चार्ज थोड़ा अधिक लगेगा। इन बातों को आप ध्यान में रखिएगा, आपको 10 एम्पियर से अधिक लोड नहीं देना है। दोस्तों अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट जो है हमारा पाँच एच का मोटर रहेगा, जो कि 960 आरपीएम अगर आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, लेकिन 1440 आरपीएम वाली ही लगाइए, आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं बिजली कनेक्शन की, तो वो तो होगी साठ हज़ार रुपये। अगर कुल अमाउंट की हम बात करें, कुल खर्चे की बात करें, टोटल खर्चा जो आएगी दोस्तों हमारा एक लाख आठ हज़ार रुपये आएगी, जो कि अगर आप ये खुद से काम करते हो तो ठीक है। खुद से करने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि सारा काम आपको कनेक्शन वनेक्शन सारा चीज़ आप ही लोग को करना है, वो नहीं। आपका जो कनेक्शन होगा, कनेक्शन लीजिएगा, वो आपका बिजली विभाग तरफ से आदमी आएगा, वो कनेक्शन सारा चीज़ करके देगा, वो चीज़ की हम बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे जो इंस्टॉल कीजिएगा, आप जो भी लगाइएगा, जहाँ पे आप इंस्टॉल कीजिएगा अपने atta chakki को, वहाँ पे अगर आप राजमिस्त्री और भाई फिटिंग चार्ज वाले लोग रहते हैं, उन सारे की चार्ज की अगर हम बात करें तो उसमें बीस हज़ार रुपये आप लोगों को और एक्स्ट्रा लगेगा, जो कि कुल खर्च की हम बात करें तो एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये होते हैं, यानी कि एक लाख तीस हज़ार रुपये। जी हाँ मेरे दोस्तों, एक लाख तीस हज़ार रुपये में आपकी पाँच HP bijali aata chakki रेडी हो सकती है। अगर आप यहाँ से स्टार्ट करना चाह रहे हो तो स्टार्ट कर सकते हो, और आपको अगर ग्रो होती है अगर आपकी बिजनेस तो आगे चल के आप बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की पाँच HP bijali aata chakki की जानकारी। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कुल अमाउंट कितना पड़ेगा अगर आप पाँच HP bijali aata chakki लगाने चाह रहे हो तो। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पे स्टॉप करते हैं। साथ ही मैं आप लोग को बताना चाहूँगा दोस्तों, आज की जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। सो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।